नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त विजय विद्रोही। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। तो Rahulgandhi को जो धमकियां दी जा रही हैं, कोई देशद्रोही बता रहा है, कोई कह रहा है कि Rahulgandhi की जबान काट कर ले आओ, ग्यारह लाख रुपए देंगे, कोई कह रहा है कुत्ते की तरह गाड़ दिया जाएगा, कोई कह रहा है कि सबसे बड़े आतंकी है, आतंकी नंबर एक है। और ये कोई नहीं कह रहा, ये Modi सरकार के मंत्री कह रहे हैं। Modi सरकार को जो एनडीए को के साथी दल हैं, उनके नेता, उनके विधायक, उनके मंत्री कह रहे हैं, मुख्यमंत्री कह रहे हैं, Modi, BJP के Modi, BJP के मुख्यमंत्री ये बात कह रहे हैं। तो लेकिन केंद्रीय गृह मंत्रालय खामोश है, amitshah ने अभी तक एक शब्द नहीं बोला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi खामोश है, उन्होंने एक शब्द नहीं बोला है। आपको ध्यान है कि वाजपेयी जी के समय में यह व्यवस्था की गई थी कि पूर्व प्रधानमंत्रियों के परिवारों को सुरक्षा की सबसे उच्चतम व्यवस्था की जाएगी, लेकिन Modi सरकार ने यह व्यवस्था भी हटा ली है, अब वो कैटेगरी थोड़ी नीचे कर दी है। एक और बात यह उठती है कि ये गीदड़ भपकियों के रूप में congress इसको ले रही थी, लेकिन congress ने भी इसको अब गंभीरता से लेने शुरू कर दिया है, क्योंकि कोई भी सिरफिरा इन नेताओं की बातों में आ सकता है, बहकावे में आ सकता है, उकसावे में आ सकता है। और ये Modi सरकार के नेता, Modi सरकार के मंत्री, Modi सरकार के विधायक, Modi सरकार के मुख्यमंत्री, BJP के मुख्यमंत्री जिस ढंग से अनाप शनाप आरोप लगा रहे हैं, वो अपने समर्थकों को, अंधभक्तों को उकसाने, भड़काने की कोशिश कर रहे हैं। ये सबसे खतरनाक बात है। और किसी पर भी इस तरह के पागलपन का दौरा पड़ सकता है। और अगर Rahulgandhi पर हमला होता है तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सबसे ज्यादा बदनामी किसकी होगी? सबसे ज्यादा बदनामी विश्व गुरु की होगी कि आपके देश के अंदर आप लीडर ऑफ अपोजिशन की वो सुरक्षा दे नहीं सकते। लीडर ऑफ अपोजिशन जो ब्रिटेन की जो वेस्टमिनिस्टर प्रणाली है उसके हिसाब से शैडो प्राइम मिनिस्टर होता है, उसको आप सुरक्षा प्रदान नहीं कर सकते, तो आप किस बात के प्रधानमंत्री हैं? चलिए, आप सुरक्षा प्रदान नहीं कीजिए, लेकिन जो आपके नेता बोल रहे हैं, आपके मुख्यमंत्री बोल रहे हैं, आपकी पार्टी मंत्रिमंडल के मंत्री बोल रहे हैं, उनकी जबान पर लगाम तो लगवा सकते हैं, उनसे माफी तो मंगवा सकते हैं।
और ये व्यवस्था तो कर सकते हैं कि rahulgandhi की ये जो ताजा धमकियां आ रही हैं उसको देखते हुए आगे आने वाले समय में छह महीने आठ महीने के लिए उनकी, उनको एसपीजी की उच्चतम व्यवस्था, सुरक्षा व्यवस्था दी जाएगी। क्या bjp के लोग, Modi सरकार, आला कमान, ये सब इस कदर डर गए हैं rahulgandhi से, इस कदर भयभीत हो गए हैं कि उनको लगता है कि chunav से rahulgandhi को दूर रखा जाना जरूरी है। rahulgandhi खुलकर नहीं मिल पाए, यानी धमकियां दी जा रही हैं तो सुरक्षाकर्मी भी rahulgandhi के कहेंगे कि साहब अब आपको इतनी धमकियां मिल रही हैं तो इस तरह खुले ट्रैक पर जाकर रेलवे कर्मचारियों से, रेलवे के ड्राइवरों से बात करना ठीक नहीं, इस तरह रेलवे स्टेशन पर जाकर कुलियों से बात करना ठीक नहीं, इस तरह दिल्ली में एक कॉलोनी में जाकर मोटरसाइकिल के मैकेनिकों से बात करना ठीक नहीं। आप अमेठी जाइए, रायबरेली जाइए, लेकिन रास्ते में मोची की दुकान पर रुकना बंद कर दीजिए क्योंकि मोची की दुकान पर बात करना ठीक नहीं। धान रोपती औरतों के साथ जाकर धान रोपना ठीक नहीं। तो कुल मिलाकर rahulgandhi की जो मूवमेंट है उसको रेस्ट्रिक्ट, रेस्ट्रिक्ट कर देना चाहती है क्या bjp? bjp आला कमान और Modi सरकार, और कोई तो जोर चल नहीं रहा, और कुछ तो तोड़ निकल नहीं रहा, और कुछ तो उनको rahulgandhi के खिलाफ बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है, क्योंकि rahulgandhi महंगाई की बात करते हैं, बेरोजगारी की बात करते हैं, अडानी अंबानी जैसे करोड़ कॉरपोरेट जगत को पैसा देने की बात करते हैं, सोलह लाख करोड़ रुपया कॉरपोरेट जगत का माफ करने की बात करते हैं, अग्निवीर की जो सिस्टम है सत्ता में आने पर उसको खत्म कर देने की बात करते हैं, ओल्ड पेंशन स्कीम लगाने की बात करते हैं, महिलाओं के लिए, किसानों के लिए एमएसपी को लीगल राइट बनाने की बात करते हैं, आर्थिक विषमता की बात करते हैं, किसानों को स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों के अनुरूप एमएसपी का रेट देने की बात करते हैं। अब इसका तो कोई जवाब bjp के पास है नहीं, इसका कोई जवाब Modi सरकार के पास है नहीं, इसका कोई भी मुकाबला चुनावी मैदान में एनडीए या Modi जी से किया नहीं जा रहा। तो ऐसे में क्या उनको यही लग रहा है कि rahulgandhi की घेराबंदी करने की जरूरत है और इसीलिए ये जानबूझकर कभी पंजाब का जो एक बिट्टू साहब आरोप लगा देते हैं कि आतंकी नंबर वन है। भाई आतंकी नंबर वन है rahulgandhi, आपने लिस्ट बना रखी है, आप मंत्री हैं, आपको जो काम सौंपा गया है वो करिए। अब आतंकी नंबर वन rahulgandhi, आतंकी नंबर टू कौन है, थ्री कौन है, फोर कौन है, फाइव कौन है? और जब आतंकी नंबर वन है तो आप मंत्री हैं, आप, आप पुलिस थाने नहीं जाते हैं, एफआईआर दर्ज नहीं कराते, कोर्ट में नहीं जाते, आप विधानसभा लोकसभा अध्यक्ष को खत लिख दीजिए भाई आतंकी नंबर वन लीडर ऑफ अपोजिशन बना हुआ है। फिर इस तरह का कि साजिश रची जा रही है, भारत के खिलाफ साजिश रचते हैं, देशद्रोही तत्वों के साथ मिले हुए हैं, यानी देशद्रोही है और देशद्रोही है तो छुट्टा घूम रहा है rahulgandhi, देशद्रोह करते हुए घूम रहा है और आप सिर्फ बयानबाजी तक सीमित हैं। तो ये सिर्फ पॉलिटिकल बयानबाजी हो रही है, ये बात सही है, लेकिन इसका असर बड़ा गलत बैठता है। इन लोगों को समझना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विदेशी अखबारों में या टेलीविजन चैनलों में क्या सुर्खियां बनेंगी, क्या खबरें आएंगी भारत की आएंगी। तो अब अमेरिका जा रहे हैं प्रधानमंत्री जी, वहां कोई पूछ बैठा कि साहब आपके यहाँ लीडर ऑफ अपोजिशन पर उसी तरह से हमले होने की धमकियां दी जा रही हैं जैसे हमारे यहाँ ट्रंप को धमकी दी जा रही है, तो प्रधानमंत्री क्या जवाब देंगे? ये भी अपनी तरफ से बड़ा सवाल उठता है। शुक्रिया मेरा वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।